RRR. Picture तो आपने देखा ही होगा। मैंने भी देखा है कई बार, लेकिन इस बार देखने पर मन में एक अजीब प्रश्न आया। मुख्य रूप से ये पिक्चर तेलुगु भाषा में है। इसका मतलब इस कहानी के, इस पिक्चर के सारे पात्र तेलुगु भाषा में बात कर रहे हैं। लेकिन सब भारतवासियों को तो तेलुगु भाषा नहीं आती, इसलिए इसको डब किया है हिंदी में और अन्य भाषाओं में, लेकिन मैंने इसको हिंदी में देखा। अभी मन में प्रश्न ये आता है कि जो भी लोगों ने तेलुगु में बात की, उनका हिंदी में डब किया, लेकिन जो अंग्रेज़ है वो तो हर डब में या फिर ओरिजिनल में भी अंग्रेज़ी में ही बात करते हैं। ऐसा क्यों? भले ही भारत में अंग्रेज़ी का काफ़ी महत्व है, इसका मतलब ये तो नहीं कि हर भारतवासी को अंग्रेज़ी अच्छे से आती हो। तो फिर अंग्रेज़ जो बोलते हैं, उनकी बातें क्यों अन्य भाषाओं में डब नहीं की? इसका क्या कारण है, अगर आपको पता है तो कमेंट्स में बताइए। मुझे क्या लगता है ये मैं अभी आपको बताता हूँ। एक पिक्चर को डब क्यों किया जाता है? ताकि जो पर्दे पे पात्र बोल रहे हैं वो हम समझ सके। लेकिन वो तो सबटाइटल्स डाल के भी हो सकता है कि मतलब जो वो बोल रहे हैं वो अपनी भाषा में नीचे लिख कर आता है, वो हम पढ़ के समझ लेंगे। लेकिन फिर डब क्यों? मेरे हिसाब से डबिंग से ये होता है कि वो लोग क्या बोल रहे हैं ये समझने से अधिक उनकी भावनाएं क्या है ये समझ में आती है, जिसके वजह से उन पात्रों से एक गहरा लगाव निर्माण हो सकता है। इसीलिए पिक्चर का अच्छा डब होना बहुत ज़रूरी है। तो फिर अंग्रेज जो बोलते हैं उनका क्यों डब नहीं किया? मेरे हिसाब से इस पिक्चर में अंग्रेज दुश्मन है, तो हो सकता है कि डायरेक्टर का अंग्रेजी को हिंदी में डब ना करना, इसका कारण ये है कि हम जो भारतवासी है, जो तेलुगु में बात करते हैं, उनको हिंदी में बात करते सुन उनसे एक लगाव निर्माण हो, लेकिन जो अंग्रेज है उनसे लगाव निर्माण ना हो, जिससे समझ में आता है कि जो बुरे अंग्रेज है वो दुश्मन है और भारतवासी दोस्त। क्या ये कारण हो सकता है? जो भी आपको लगता है कमेंट्स में बताइएगा। और इस पिक्चर के बारे में हम और बात करेंगे अगले वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।